Hello everyone, welcome back to study world. Solve करते हैं हम अपना तीसरा क्वेश्चन जिसका पार्ट है सिक्स्थ वाला, थर्ड क्वेश्चन सिक्स्थ पार्ट दे रखा है माइनस का एक्स स्क्वायर प्लस का टेन एक्स माइनस का five from five x minus का टेन, इसमें से हमारे लिए सब्ट्रैक्ट करना है इसको। ऑन सब्ट्रैक्टिंग आ जाएगा हमारा five x minus ten minus minus का एक्स स्क्वायर प्लस का टेन एक्स माइनस का five equal to five x minus का टेन माइनस ये अंदर एंट्री करेगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा फिर ये, तो ये plus x square minus plus कितना हो जाएगा माइनस का ten x minus into minus plus का फाइव इक्वल का साइन फाइव एक्स, पहले एक्स स्क्वायर लिख लो, एक्स स्क्वायर फिर फाइव एक्स प्लस का फाइव एक्स और माइनस का टेन एक्स, इनको एक ब्रैकेट में, बाद में ये फाइव माइनस का टेन इसको एक ब्रैकेट में, कितना आ जाएगा फिर एक्स स्क्वायर माइनस का टेन एक्स ज़्यादा है और माइनस प्लस का फाइव एक्स कम है, तो किसका बचेगा माइनस का फाइव एक्स बचेगा, माइनस का टेन यहाँ पर बचेगा, माइनस का फाइव, ओके ये माइनस का फाइव बचेगा, जब टेन माइनस के ज़्यादा है और फाइव प्लस के कम है तो फाइव बचेगा। तो ये हमारा हो गया। अब हम देखते हैं सेवेंथ पार्ट दे रखा है फाइव ए स्क्वायर माइनस का सेवन ए बी प्लस का फाइव बी स्क्वायर, इस इसको सब्ट्रैक्ट करना है हमारे लिए from three A B minus का टू ए स्क्वायर माइनस का टू बी स्क्वायर से, इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट करना है, तो भाई ऑन सब्ट्रैक्टिंग, ओके ये लिखना है हमारे लिए। इसके बाद A B three A B minus का टू ए स्क्वायर माइनस का two B square minus subtract करना है इस वाले को, तो माइनस का साइन और bracket five A square minus का सेवन ए बी प्लस का फाइव बी स्क्वायर इक्वल का sign three A B minus का टू ए स्क्वायर माइनस का टू बी स्क्वायर। ये माइनस जब इस वाले प्लस से एंट्री करेगा मल्टीप्लाई करेगा तो कितना हो जाएगा माइनस इंटू प्लस कितना हो जाएगा माइनस का five A square minus into minus plus seven A B minus into plus minus five B square equal to A square कितने हैं ये रहे, पहले ए स्क्वायर लिख लो, माइनस का टू ए स्क्वायर माइनस का five A square, B square two B ये रहा, माइनस का फाइव बी स्क्वायर ये रहा, माइनस का टू बी स्क्वायर माइनस का five B square, three A B plus का प्लस का सेवन ए बी, ऐड कर दो इनको, कितना आ जाएगा, माइनस का सेवन ए स्क्वायर माइनस का सेवन बी स्क्वायर प्लस का कितना आ जाएगा ten A B, three plus seven ten, A B इधर भी है ए बी इधर, तो इधर आ गया ए बी। माइनस कॉमन ले लो, अब माइनस कॉमन लेंगे तो प्लस वाली जो टर्म होगी वो माइनस की बन जाएगी और माइनस की जो होगी वो प्लस की बन जाएगी। तो सेवन ए स्क्वायर ये माइनस का था तो प्लस का बन गया, ये भी माइनस का है तो ये प्लस का बन जाएगा सेवन बी स्क्वायर, और ये प्लस का था तो ये माइनस का टेन ए बी हो जाएगा। यही हमारा आंसर हो जाएगा। एट्थ पार्ट सॉल्व करते हैं। दे रखा है हमारे लिए four P Q minus five Q square minus का three P square from five P square plus का थ्री क्यू स्क्वायर माइनस का पी क्यू, इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट करना है। ऑन सब्ट्रैक्टिंग वही लिखना है हमारे लिए। फिर फाइव पी स्क्वायर प्लस का थ्री क्यू स्क्वायर माइनस का पी क्यू, माइनस सब्ट्रैक्ट करना है तो माइनस लगा दिया, ब्रैकेट ये वाला four P Q minus five Q square minus का three P square equal to five P square plus का थ्री क्यू स्क्वायर माइनस का पी क्यू, माइनस ये एंट्री करेगा तो मल्टीप्लाई करके कितना हो जाएगा माइनस का फोर पी क्यू, ये एंट्री करेगा इधर तो माइनस इंटू माइनस प्लस हो जाएगा फाइव क्यू स्क्वायर, ये इधर से एंट्री करेगा तो इसमें मल्टीप्लाई हो जाएगी, कितना हो जाएगा प्लस का three P square. P square P square equal कर लो एक जगह पे, पी स्क्वायर ये रहा, पी स्क्वायर ये रहा, तो फाइव पी स्क्वायर प्लस का थ्री पी स्क्वायर एक ब्रैकेट में इनको ले लो, three Q square five Q square, three Q square plus का फाइव क्यू स्क्वायर एक ब्रैकेट में, माइनस का फोर पी क्यू और माइनस का पी क्यू, माइनस का फोर पी क्यू माइनस का पी क्यू, ये कितना बन जाएगा फाइव प्लस थ्री एट और पी स्क्वायर साथ में चल रहा है, plus three plus five eight Q square, ये भी माइनस का फोर पी क्यू माइनस का पी क्यू माइनस का फाइव पी क्यू। ये हमारा सॉल्व हो गया क्वेश्चन, यहाँ तक हमारा आंसर आ गया। ओके, अब हम लोग सॉल्व करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर का पार्ट ए। फोर का पार्ट ए बोल रखा है what should be added to x square plus x y plus y square to obtain two x square plus three x y. तो हम लिखते हैं let k should be added. Okay, तो लिखते हैं फिर x square plus एक्स स्क्वायर प्लस का एक्स वाई प्लस का वाई स्क्वायर प्लस क्या ऐड करना है, के ऐड करना है, जिससे कि हमें क्या मिल जाए, टू एक्स स्क्वायर प्लस का थ्री एक्स वाई मिलना चाहिए, ये बोला है। तो के इधर रोको और जो ये वाली टर्म है इसको इधर भेज दो, तो टू एक्स स्क्वायर प्लस का थ्री एक्स वाई, जब ये प्लस का था इधर, इधर जाने के बाद माइनस का हो जाएगा एक्स स्क्वायर, ये प्लस का था ये भी माइनस का एक्स वाई, ये प्लस का ये भी माइनस का इधर हो जाएगा, के equal to two x square और ये एक्स स्क्वायर, कितना बच जाएगा टू एक्स स्क्वायर और माइनस का एक्स स्क्वायर, तो यहाँ पर बचेगा केवल x square, three x y और माइनस का एक्स वाई, तो ये थ्री माइनस वन करोगे तो टू, वो भी प्लस का एक्स वाई, और ये वाई स्क्वायर और कहीं है नहीं तो ये वाई स्क्वायर आ जाएगा माइनस का, तो के की वैल्यू कितनी आई, x square plus two x y minus y square. ये हमारे लिए क्या करना है, ऐड करना है। फोर्थ क्वेश्चन हम लोग फोर्थ का बी देखते हैं, इसमें बोल रखा है फोर्थ का B part, what should be subtracted from two a plus eight b plus ten to get minus three a plus seven b plus sixteen. तो इसमें भी वही करेंगे, let k should be subtracted, okay. तो लिखो पहले सब्ट्रैक्ट करना है हमारे लिए two a plus eight b plus का टेन, सब्ट्रैक्ट करना है इसमें से, तो सब्ट्रैक्ट कर दो के जो हमने लिखा है ऊपर, इक्वल में क्या आना चाहिए, माइनस का थ्री ए प्लस का सेवन बी प्लस का सिक्सटीन, ये हमारे लिए आना चाहिए। तो माइनस का के इधर रुको, बाकी जो निकालना होता है उसके साथ कुछ भी नहीं रखते हैं, ये इधर भेज दो, माइनस का थ्री ए प्लस का सेवन बी प्लस का सिक्सटीन, ये प्लस का था इधर आने के बाद माइनस का हो जाएगा टू ए, ये प्लस का तो इधर आने के बाद माइनस का एट बी, ये प्लस का तो इधर आने के बाद माइनस का टेन, माइनस का k equal to three a ये रहा माइनस का टू ए तो कितना हो जाएगा माइनस का फाइव है, सेवन बी ये रहा माइनस का एट बी इधर रहा, तो सेवन किसका ज़्यादा है माइनस का एट ज़्यादा है, तो इसमें से कितना आ जाएगा माइनस का बी, सिक्सटीन प्लस का है टेन माइनस का है तो प्लस का सिक्स बचेगा। यहाँ से माइनस हमारे लिए हटाना है तो माइनस यहाँ से कॉमन ले लो, माइनस जब कॉमन लोगे तो अंदर वाले क्या बताया था मैंने, जो माइनस का होगा वो प्लस का हो जाएगा और प्लस का जो माइनस का हो जाएगा, तो माइनस का ये था तो ये प्लस का हो जाएगा, ये माइनस का था तो ये भी प्लस का हो जाएगा, ये प्लस का था तो ये माइनस का हो जाएगा, और यहाँ से काट भी सकते हो। तो के की वैल्यू कितनी आ जाएगी five a plus b minus six. यही हमारे लिए सब्ट्रैक्ट कर, करना पड़ेगा और हमारा I hope ये समझ में आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you.